सर आप लोग देख रहे हैं SUVAM TECH MSD। तो आज मैं आपको बताऊंगा डेबिट कार्ड का यहाँ पे Punjab Bank में इशू आ रहा है। आपको बता दूं, दो तरह के problem के कारण आपका जो डेबिट कार्ड आपको नहीं मिलता है। तो पहला वाला रीज़न आपको बता दूं, डेबिट कार्ड का एप्लीकेशन प्रोसेस दोनों तरह का होता है। एक, अगर आपका बैंक अकाउंट के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो आप लोग एसएमएस के थ्रू कर सकते थे, जहां पे आपको एसएमएस में लिखना पड़ता था डेबिट कार्ड, उसके बाद पेज दे के आपका अकाउंट नंबर, उसके बाद 5607040 पर आपको एसएमएस कर देने से डायरेक्टली आपको एसएमएस आ जाता था Punjab National Bank से इस प्रकार का। तो, तो इस प्रकार का एसएमएस आता था, dear customer request for debit card submit successfully. तो इस प्रकार का एसएमएस आता था। उसके 10 दिन या 20 दिन के बाद आपको एक एसएमएस आता था, your debit card is generate successfully and come and visit nearest branch to collect your debit card. तो इस प्रकार का आपको एसएमएस आता था, तो आपको डायरेक्टली एसएमएस आपका जो डेबिट कार्ड है वो मिल जाता था। अगर आपको कोई भी एसएमएस या कंसाइनमेंट नहीं दिया जाता है तो आपको one eight double zero one eight zero two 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 पर आपको कॉल करके आपको एक कंसाइनमेंट नंबर आपको कस्टमर के थ्रू लेना पड़ेगा। और उस ट्रैक आईडी को आप लोग ऑनलाइन से भी देख सकते हैं, आपका कहाँ पे आपका रुका है, ठीक है। तो आप लोगों को दिखा देता हूँ किस तरह से आपको चेक करना है। सर्च करना है इंडियन पोस्ट, इंडियन पोस्ट लिख के आपको सर्च करना है। और सर्च करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे ट्रैक कंसाइनमेंट नंबर पे ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे जब आपको Punjab National Bank में जो कस्टमर के थ्रू आपको जो कंसाइनमेंट नंबर दिया जाएगा, उस कंसाइनमेंट नंबर को यहाँ पे ट्रैक करना है। तो किस तरह से ट्रैक करना है आपको यहाँ पे और एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेंगे। अभी इस प्रकार के आपके सामने ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको कंसाइनमेंट नंबर यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। जो आपको एसएमएस के थ्रू आया है उस कंसाइनमेंट नंबर को यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा आ रहा है इस कैप्चा को फिल करना है और फिल करके यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पर आपको सर्च कर देना है। तो पूरा डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगे, आपका जो डेबिट कार्ड है कहाँ कहाँ पर रुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग ऑफलाइन के थ्रू, आई मीन मान लीजिए आप बैंक में जाके फॉर्म फिल करके आप डेबिट कार्ड को एप्लीकेशन किया है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको सेम प्रोसेस है, आपको कस्टमर केयर नंबर से कॉल करना है, जहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, आपका पैन का नंबर, पूरा डिटेल्स आपको पहले ले लेंगे उस लोग। वो लेने के बाद आपको बताएंगे और आपको कौन सा नंबर दिया जाएंगे उसके थ्रू आप लोग जो कौन सा बैंक के थ्रू आप लोग देख पाएंगे आपका डेबिट कार्ड कहाँ पर रुका है। जब आप लोगों के पास आपका जो ब्रांच में अगर डेबिट कार्ड आ जाता है तो डायरेक्टली आपको एसएमएस आ जा, जाएंगे जी आपका डेबिट कार्ड आपके ब्रांच में आ चुका है। तो इस तरह से आप लोग कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो को पसंद आए, और वीडियो को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है तो नीचे कमेंट कर लीजिए, मैं इसके ऊपर आपको आंसर दे दूंगा। And thanks for watching this video.